नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। पैसे गिनते गिनते थक जाएंगे, 80 वर्षों बाद 27 अगस्त को भादो अमावस्या, छह राशियां होंगी करोड़पति। दोस्तों, भाद्रपद अमावस्या का हमारे धर्म शास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। भाद्रपद अमावस्या पर भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी का पूजन करने से पापों से छुटकारा मिलता है और दुर्भाग्य दूर हो जाता है। भाद्रपद अमावस्या पर पितरों की पूजा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं। भाद्रपद अमावस्या को पिठोरी अमावस्या भी कहते हैं। भाद्रपद अमावस्या के दिन धार्मिक कार्यों के लिए कुशा एकत्रित की जाती है, इसलिए इसे कुश ग्रहणी और अमावस्या भी कहा जाता है। यानी कि कुशा एकत्रित करने के लिए यह दिन सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस दिन आप अपने घर पे कुशा जरूर एकत्रित कर सकते हैं, इसीलिए इसे कुश ग्रहणी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन कुशा इकट्ठा करके पूरे साल भर उसका पूजन, पिंडदान इत्यादि के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मान्यता के अनुसार इस दिन नदी स्नान करने से, तीर्थ सरोवर में स्नान करने के पश्चात तर्पण करने और पितरों के लिए दान करने का विशेष महत्व है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन अमावस्या के दिन तर्पण करने और पिंडदान करने से पितृदोष से मुक्ति मिलती है और पितृ प्रसन्न होकर आशीर्वाद देते हैं। पितृ यानी कि पूर्वज खुश होते हैं और उनका आशीर्वाद पूरे परिवार पर बरसता है, जिससे परिवार में खुशहाली आती है। इस बार की भाद्रपद अमावस्या का महत्व अधिक बढ़ गया है, क्योंकि इस बार यह भादो अमावस्या 27 अगस्त दिन शनिवार को है। शनिवार के दिन होने से शनि अमावस्या का संयोग बन रहा है। शनि अमावस्या का हमारे धर्म शास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। शनि अमावस्या पर किए गए स्नान, दान, जप, तप, पूजन और उपाय अन्य अमावस्या की तुलना में कई लाख गुना अधिक पुण्यफलदायी होते हैं। जो लोग शनिदेव से संबंधित दोषों जैसे कि शनिदेव की ढैया, साढ़े साती या महादशा से पीड़ित हैं, उन्हें इस बार की इस भादव अमावस्या शनिवार के दिन पड़ने के कारण इसे शनि अमावस्या भी कहा जा रहा है। इसलिए इस शनि अमावस्या पर शनिदेव का पूजन अवश्य करना चाहिए और पीपल वृक्ष पर भी जल चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और शनिदेव से संबंधित दोषों से राहत मिलती है। दोस्तों, इस बार यह भादव अमावस्या और भी ज़्यादा खास है, क्योंकि इस दिन सिद्ध योग, पद्म योग और शिव योग बन रहा है। साथ ही इस दिन सर्वार्थ सिद्ध योग और अमृत सिद्ध योग का भी निर्माण हो रहा है, जिससे इस बार की यह भादव अमावस्या का महत्व कई गुना अधिक बढ़ गया है। दोस्तों, आज हम आपको बता दें कि इस अमावस्या पर कुछ ऐसी राशियाँ हैं जिनके लिए ये भादव अमावस्या बेहद ही शुभ फलदायी रहने वाली है, क्योंकि इस दिन माता लक्ष्मी जी इन राशियों का भाग चमकाने वाली हैं। दोस्तों, खास बात तो यह है कि अमावस्या की तिथि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को समर्पित होती है। इस दिन भगवान विष्णु काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में और माता लक्ष्मी जी भी काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का पूजन करने का विधान है। इस दिन आप माता लक्ष्मी जी का पूजन करें और भगवान विष्णु जी का पूजन करें। खास बात तो यह दोस्तों कि इस बार की इस भादव अमावस्या पर कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं, जिसके कारण माता लक्ष्मी जी कुछ राशियों पर बेहद प्रसन्न हो चुकी हैं और इन राशियों का भाग्य चमकाने वाली हैं। यहाँ तक कि इन राशियों को माता लक्ष्मी जी इस बार की भादव अमावस्या पर करोड़पति बनाने वाली हैं। तो आखिर ये भाग्यशाली और खुश नसीब राशियाँ कौन-कौन सी है, आज हम आपको इस वीडियो में इन्हीं भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सबसे पहली जो राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि की आपको बता दें कि इस बार की भादव अमावस्या पर 80 वर्षों के बाद ऐसा दुर्लभ शुभ संयोग बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, 80 वर्षों के बाद बन रहे इस दुर्लभ शुभ संयोग पर इस बार की भादव अमावस्या इन राशियों के लिए बहुत ही विशेष रहेगी, खासकर मेष राशि के जातकों आपके लिए। आपके लिए ये अमावस्या बहुत ही शुभ फलदायी रहेगी। माता लक्ष्मी कृपा से दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेंगे। व्यापार में चली आ रही परेशानियां दूर होगी, साथ ही साथ इसमें आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, व्यापार में उपलब्धियां प्राप्त होंगी, कार्य क्षेत्र में आपको ज़्यादा ज़्यादा इजाफा देखने को मिलेगा और जो बिजनेस व्यापार करते हैं उन्हें दुगना धन लाभ कमाने का मौका मिलेगा। माँ लक्ष्मी कृपा से इस बार की भादव अमावस्या पर बन रहे इन दुर्लभ शुभ संयोग पर आपको लाभ होने वाला है। लॉटरी सट्टा में भाग आजमाएंगे तो विशेष लाभ होगा। धन संपत्ति का तेजी से मुनाफा प्राप्त करेंगे। कार्य में आ रही परेशानियां दूर हो जाएगी, साथ ही साथ अधिक से अधिक आपको मुनाफा प्राप्त होगा। इसमें आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेंगे। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। लगातार आमदनी बढ़ती नजर आएगी। बता दें कि आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेंगे। अब अगली जो राशि है दूसरी बता दें वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के आपको इस बार इस भादव अमावस्या पर बन रहे दुर्लभ शुभ संयोग का विशेष लाभ आपको मिलेगा। माँ लक्ष्मी कृपा से आपकी आमदनी बढ़ेगी, व्यापार में तेजीपन देखने को मिलेगा, कई गुना लाभ आपको अधिक मिलेगा। साथ ही साथ आप अपने कार्य क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा प्राप्त कर पाएंगे। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक धन लाभ होगा। लगातार आपकी आमदनी बढ़ेगी, व्यापार में वृद्धि देखने को मिलेगी। जो जितना कमाता था उससे दुगना धन लाभ प्राप्त होगा। माँ लक्ष्मी कृपा से अब आपको नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं, नई जॉब करने का मौका मिलेगा। अगर नौकरी करते हैं तो प्रमोशन के साथ साथ पद प्रतिष्ठा और मान सम्मान की प्राप्ति होगी। कार्य क्षेत्र में चली आ रही परेशानियां आपकी दूर हो जाएगी। साथ ही साथ लगातार आपको आमदनी यानी आपकी बढ़ेगी और माता लक्ष्मी कृपा से आप अगर स्टूडेंट हैं तो प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने का मौका मिलेगा, बड़े संस्था में दाखिला ले पाएंगे, आपकी आमदनी बढ़ेगी, व्यापारिक क्षेत्र में अधिक से अधिक धन लाभ होगा, कार्य क्षेत्र में चली आ रही परेशानियां आपकी खत्म हो जाएगी। अब अगली तीसरी जो राशि आती है वो है यहाँ पर दोस्तों मकर राशि। मकर राशि के आपको बता दें कि यह भादों अमावस्या आपके लिए बेहद सुफलदायी रहने वाली है। इस बार के इस भादों अमावस्या पर बन रहे दुर्लभ शुभ संयोग का विशेष लाभ आपको मिलेगा। अगर आप वैवाहिक जीवन में हैं तो पति पत्नी के बीच संबंध काफ़ी मधुर रहेंगे, प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगी। एक बार फिर से अपने वैवाहिक जीवन में आप यानी कि खुशियां प्राप्त करेंगे, संतान प्राप्ति के रूप में प्रबल योग बनेंगे, लगातार आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, कार्य क्षेत्र में आपको इजाफा देखने को मिलेगा, आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति करेंगे, आप अपने कार्य क्षेत्र में जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा, लगातार आमदनी बढ़ेगी और आप अपने घर परिवार में कोई शुभ मंगल कार्य करते नजर आएंगे। लगातार आपकी आमदनी और लगातार आपको प्रगति देखने को मिलेगी। व्यापार में चली आ रही परेशानियां आपकी दूर हो जाएगी। बता दें कि इसमें आप कई कार्य क्षेत्रों में आपको विशेष लाभ होता हुआ नजर आएगा। आपकी आमदनी बढ़ेगी, रुपए पैसों की कमी को दूर करते नजर आएंगे। बता दें कि दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेंगे। आप जो भी कार्य स्टार्टअप करेंगे उसमें सफलता अवश्य मिलेगी। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है वो है मीन राशि। मीन राशि के आपको बता दें कि अब माता लक्ष्मी कृपा से अब आपकी व्यापार वृद्धि होगी, जमीन प्रॉपर्टी का सौदा करेंगे, नए घर का निर्माण करेंगे, इंपॉर्टेंट कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल करेंगे। ये डील आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। लगातार आमदनी बढ़ेगी, व्यापार में वृद्धि देखने को मिलेगी। आप जो भी काम करेंगे उसमें सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति होगी। नए कार्य क्षेत्र से जुड़ सकते हैं, नए कारोबार से जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति करेंगे। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी। साथ ही साथ महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगे। आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त कर सकते हैं। बता दें कि अगर आप इसमें विदेश जाने के सोच रहे हैं तो विदेश जाने के सपने साकार होंगे। साथ ही साथ आप कहीं घूमते फिरते नजर आएंगे, एंजॉय मौज मस्ती करते नजर आएंगे। साथ ही साथ प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगी और इसमें घर परिवार के लिए कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों की खरीदारी करेंगे। लाभ के योग लगातार बने रहेंगे। अब अगली यानी जो राशि आती है दोस्तों बता दें पांचवी, वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के आपको बता दें कि कार्य क्षेत्र में लाभ होगा। माँ लक्ष्मी कृपा से आपकी आय दुगनी हो सकती है। बता दें कि आप जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता अवश्य प्राप्त होगी। लगातार आपको लाभ मिलेगा। साथ ही साथ महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त करते नजर आएंगे। आप प्रत्येक क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। बता दें कि इसमें आप बिजनेस व्यापार का स्टार्टअप करेंगे और बैंक बैलेंस बढ़ेगा। बैंक से आपको लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं, जिससे आमदनी के स्रोत बढ़ते नजर आएंगे। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक धन लाभ होता हुआ नजर आएगा। आप अपने व्यापारिक क्षेत्र में विशेष धन लाभ कमा पाएंगे।
साथ ही दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति होगी। नए कारोबार की शुरुआत कर सकते हैं। माँ लक्ष्मी कृपा से आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। कार्य क्षेत्र में चली आ रही परेशानियां आपकी दूर हो जाएगी। साथ ही साथ दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति करेंगे। अब अगली छठवीं जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि का आपको बता दें कि यह भादौ अमावस्या आपके लिए काफ़ी सुफलदायक रहने वाली है। माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपको इस दिन बरसेगी। बता दें कि लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो विशेष लाभ होगा, इनकम आय में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ देखने को मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आ रही परेशानियां आपकी दूर हो जाएगी। लगातार आमदनी बढ़ेगी, व्यापार में वृद्धि देखने को मिलेगी। दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त कर सकते हैं। लगातार आय में आपको सफलता प्राप्त होने के योग बन रहे हैं। साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में भी कुछ महत्वपूर्ण सफलताएं अर्जित करते नजर आएंगे। जो जितना कमाता था दुगना धन लाभ कमा सकते हैं। इन छह राशियों के ऊपर माता लक्ष्मी की विशेष कृपा दृष्टि रहेगी, क्योंकि इस बार के इस भादौ अमावस्या पर कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग का विशेष लाभ होने वाला है। इसीलिए तो कहा है दोस्तों कि पैसे गिनते गिनते थक जाएंगे। 80 वर्षों बाद 27 अगस्त को भादो अमावस्या छह राशियां होंगी करोड़पति। इन छह राशियों के ऊपर माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा दृष्टि बनी रहेगी। यह व्यापार और करियर में इन्हें विशेष धन लाभ होगा। पारिवारिक जीवन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। भाई बहनों के अंदर मधुरता देखने को मिलेगी। पति पत्नी के बीच काफ़ी संबंध मधुर रहेंगे। तो दोस्तों इन छह राशियों को विशेष लाभ होगा। तो दोस्तों कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी, साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी।